नमस्कार योग गुरुधीरच चेनल में आपका स्वागत है आज मेरे उन सभी भाईयों के लिए पांच आसन जो जीन में जाते हैं और बॉडी बिल्डप केरने के लिए वेट लिप्टिंग प्रैक्टिस करते हैं उनकी तैयारी काफी अच्छी है काफी मेहनत करते हैं लेकिन हमारा मानना है कि योग आपको बहुत सारा उप्सन देता है वेट लिप्ट करने का और वो वेट लिप्ट कहीं बाहर से नहीं आपके खुद के सरीर को उठाने का ज़्यादा तर मामनों में देखा गया है मैं कई बार लोगों से बात करता हूँ और कई बार कुछ लोग इंजरीज लेकर के योगा से हिलिंग के लिए आते हैं तो ज़्यादा वेट उठाने से अचानक उनका लीगामेंट या बहु ज़्यादा वेट लिप्टिंग प्रै और आपका सरीर इतना हुसियार है कि जब आप स्वयम का वेट उठाते हैं तो आपको एक सही बाइलेंस में आप रिजिट होके रगे काम नहीं करते हैं और सेफिश्ट में में अपने सरीर की छमता को बढ़ाते रहते हैं हलाकि दूसरे वेट लिप्टर की तुल्ना में हमारे सरीर में कोई मास्पेसिया नहीं है कोई मजबूती नहीं बीख रही होगी बहुत डोले सोले जो बन के सामने आ रहे हैं वो हमारे पास नहीं है लेकिन योग एक अलग शक्ति देती है आपको और वो शक्ति इनर पोटेंसी है आपकी ब्रीधिंग है मन का फोकस है अगर इन तमान चीज़ को आप करें तो सरिफ आप वेट लिप्ट करके मसल्स को मजबूत नहीं करते हैं आपके अपने मन को अपनी कागरता को भी बढ़ाते हैं इसलिए ऐसे सभी जिम में जाने वाले व्यक्त भाईयों वेट-Lifter भाईयों को यह यह वीडियो समर्पित है वो त्राइ करें अगर वो इसमें ट्राइ करकर आकर बढ़ना चाएं थो और नेस्ट विडियो को समझाएंगे बताएंगे सुत्र की कैसे आप इजी इसको प्राप्त कर सकते हैं तो हम सुयम का वेट क्योंने उठा हैं जैसे मेरा वेट करीब करीब 70 केजी है तो हम 70 केजी को उठा रहे हैं आप जिम में 20 केजी 25 केजी उठा रहे हैं उसरे चाहिए ने हम 70 केजी उठा लें तो अलग-अलग पांच आसन जिसमें हम अपने वेट को अलग-अलग दी समय उठाते हैं तो ओबर ओल इस ट्रेंद्थ डेवलप्ट होता है ऐसे बहुत सारे आसन हो सकते हैं लेकिन मैंने पांच आसन सेलेक्ट किया है दो मुख से पहले कि अलग-अलग रहाते लेक्ट सेलेक्श आसन है इस तै पहला आसन है विर्क्षासन, अदो मुख विर्क्षासन, इसको है मिष्टे नाच्खी भासा में ज्यादा कहा जा रहा है और उसके बाद हर आसन के बाद, बालक आसन, तो बालक आसन क्या करता है, अपसाइड डाउन पोजिसन आप करते हैं, तो आपके पहले सूरी नाड़ी अप्टी भोगा, बालक आसन करके आप चंद्र नाड़ी को, तो बैलेस हो जाता है, आप सांथ हो जाते है, बलड का फ्लो वो जो सीर के तरफ ज़्यादा बढ़ाता फिर नॉर्मलाइज हो जाता है दूसरे आसर को कर ले जा रहे हैं इस बार मैंने पहले बैलिंस किया हैंड के उपर और अब फोर आम्स के पहले उपर लेकिन हैंश्टन के कई तरीके हैं और अगर आप चैलेंजिंग बनाना चाहते ह है जेश्ट मैं एक सकेंड के लिए आपको दीखा करके आगे बनाना चाहूंगा है निश्टन में ही और ज्यादा चैलेंज देना चाहते हैं खुद को कि क्रॉस कर गया आप लग सकते हैं उसके बाद तो इस तरह के गई ऑफ्षन है दिखाने चाहूं तो काफी दिखा सकता हूं बस मकसद यह है कि आप जब करना ही चाहते हैं वेट लिप्टिंग तो स्वयम का वेट उठाएं मसीन को उठा के क्या हो और उस मसीन को खरीदने में भी तो सब्सक्राइब लाखों रुप्टिंग वएर्थ ही जा रहे हैं इसलिए यह प्रेश है अब देखें आने पोर रांप्स को इस ट्रेंट लेनिंग करने के लिए कि जब आप हैंड स्टेंड करते हैं तो अलग तरह की शक्ति को चैलिंग मिलता है फोर रांप्स में अलग करने जा रहे हैं पिंच मयू रासना संस्कृत में नाम है वो अभी आपको अधिवाल के सामने कर सकते हैं आप अपने समय के हिसाब से इसमें रहा सकते हैं कमफर्ट में हर बार बाला कासन में नेश्ट तो ये दूसरा बैलेंस था आगे बढ़ने से पहले देखवार कॉंटर स्ट्रेच ताकि आपका मसल अगर कहीं काइटनेस आ गया हो वो आप उसको फिर से स्ट्रेचिंग करके वापास यहीं समस्या होती है जीम में जाने क्या क्या कॉंटर स्ट्रेच नहीं करते हैं आप ब्रीधिंग को इस्तेमाल नहीं करते हैं आपके मन का फोकस का इस्तेमाल आप नहीं करते हैं योग इन खुबियों के साथ आता है तो आपका मसल मजबूत होता है येकिन स्टिफनेस साथ में यहाँ पर हमने स्ट्रेच करा लिया दुआरा तो आप देखें सूल्डर पर स्ट्रेचिंग बढ़ गई है तो वो आपको बेतर करता है अब साइड स्ट्रेचिंग करते हुए अपने बॉड़ी को लिफ्ट करना एक नया तारा का चालेंज देखेंगो सिंपल है अब अपने पैंजे के बाल पे खड़े हो जाईए तुस्टिंग कराईए हाथ को यहाँ रठें तो यह अलग आपकी स्ट्रेंदिनिंग को करता है तो जितने वेट लिफ्टर है इस तरह के परियोग करें बस थोड़ा सा जुग जाना है जितना पूसाप आप करते हैं उसी पूसाप का स्ट्रेल में है पैर खोलना चाहें तो खोल सकते हैं से क्योंकि जैसे पैर खोलेंगे चैलेंग बढ़ जाएगा आप देखे करके लगेगा कि वो वेट उठा उठा की मसल बनाना और योग की चैलेंज दो डिफ्रेंट चीज़ है जरू किजिएगा ट्राइग किजिएगा ट्राइ करने में दिकत कुछ नहीं और कहीं से भी कुछ लिए अच्छी चीज आती है उसको एकसेप्ट किजिए इसको एजी तरीका यह भी हो सकता है आप ऐसे आए त्विस्टिंग कीजिए और को खोल वें और आप यह से पूसाब करते हैं पूसरे लिट तक आगे जुके पैर को उठा दें जैसे आगे आप जुकेंगे दुसरा पैर उड़ जाएगा यह कॉंड़निया असन एक अपाद कॉंड़निया असन तो अला कि तल पर आपका इस्ट्रेंद चैलेंज देगा मुझे समझ में नहीं आता है इसे करके क्या मिलेगा बिकार में ऑक्सीजन ज्यादा खपत होगी और मसल में ज्यादा ऑक्सीजन खपत होगी तो आपके औरगन में क्या जाएगा ऑक्सीजन की तो मात्रा बढ़ा नहीं रहे लेकिन काम अपने बढ़ा दिया है बहुत सारा इसे लिए ज्यादा तर वेट लिप्टिंग जो कर रहे हैं जीम में जा रहे हैं उनको इंटर्नल ओरगन को ऑक्सीजन प्रूपर नहीं पहुंचने के कारण दस साल पंदरा साल के बाद कई तरह के हार्मोनल डिस्टर्बेंस की रियट होता है औरगन में प्रॉब्लम होता है आप देख लिए जो लंबे समय से कर रहे हैं इसलिए ब्रीधिंग के साथ योग ही करता है एफट नहीं करना ब्रीधिंग को इन्वाल करना ओक्सीजन की प्रॉब्लमासन कर पाएं कुछ का भी विकल्व है बताएं पहले प्रमासन में मयुवाश्चन यह पूरा जिसे आपके आपका वेट अभी आपको नाभी के उपर उठाना है अभी तक तो हाथ पर ही उठा रहे था अब नाभी उठाना सोचिए योग किस तरीके से नहीं अलग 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 एरिया के मसल्स को श्ट्रॉंग करना है अले जुख जाएं पर सांख लिकलेंगे मयूर पद्म मयूर पूरा अब देख रहे हैं नाभी के अंदर एक्टिवेशन पेंक्रियास आंत सबको मजबूती तो यो की यो का अंतरा समझ रहे हैं कि वेट लिप्ट तो हुआ लेकिम साथ में आंतों को मजबूत किया गया पेंक्रियास को बहतर किया गया वहां बलड की सप्लाइब सब नहीं है इंटर्नल और्गन को बहतर कर देना ज्यादा वहां अक्सिजन पहुंचाना और अगर किनी को दिक्कत हो रही है कि यह कैसे करें तो सुर्वात में मयवासन का एक असान तरीका हो जिन में जरूर अपना यह का आप हाथ को सीधा रख सकते हैं क्योंकि चैलेंज बढ़ेगा और नी को फैला दें और फिर यह लोगों को मिला करके माभी के उपर रखें सांस सोड़ दें पहले जीरे जीरे सीर नीचे कर दें और पाउंको उठा करके लिफ्ट करें और नीको बाहर के तरफ जैसे उभरा हुआ हूँ पंखा की तरह एरोकलेन के पंखे की त फिर आपको आपको खोल सकते हैं और इसी चीज़ को बाग में आप हाथ को ऐसे करके उठाइए तो ज्यादा बिक्तर ग्रीब मीलेगा तो सीधा यह परमासन जो नहीं जानते उनके लिए बदम मयूद यह सीधा मयूद और इस तरह के कई सारे लिफ्टिंग है जो आप करना चाहें तुम्हें बताता रहूंगा परमासन करना जानते हैं तो आप परमासन में कर सकते हो उत्वालूती यह अच्छा एक कोड़ से डब भी करेगा वेट लिफ्टिक विंग का भी आपको प्यास बना रहेगा अध्मासन लगाए कि हाथ को सामें रखें नीक उपर उठाएं शांस लें और उपर दरसल यह सब प्रैक्टिस बाप करते हैं तो आपकी ब्रिधिंग को बहुत चैलेंज मिलता है और उसमे मैं लगाता है और बोल रहा हूं तो आपकी ब्रिधिंग पिश्टल होती है लेकिन योकी यह एक खासियत अगर पदमासन जिनको नहीं आता है आप इस तरह से प्रॉस लेकर के भजरासन पोजिशन पर आदें और स्पाइन को थोड़ा करें सांस ले उपर उपड़ा है तो इस तरह के कई वेट लिप्टिंग के प्रैक्टिस हो सकते हैं आप जरूर अर्माईगे और मसल बिल्डब के साथ साथ यह मसल पर इसाद दिखाएगा नहीं लेकिन इस आइसेप को मजबूत करना चाहते हैं सोल्डर को या साथ साथ में आपका ओर्गन भी बेतर रहे वह आपके उपर है अगर आप यह सब करना चाहते हैं तो योके इन टिप्स को योके इस चैलेंग्ज को एकसेप्ट किजिए और इस एकसेप्टनेस के साथ आपके अंतर टां को लेकर एक एक वीडियो बनाए जाएगा जिसमें डिटेल पर ताल हो कि कैसे आप त्राप इसको कर सकते हैं तो नौटिफीकेशन मिले उसके लिए बैल यूटीब का नया सिस्टम है आप उसमें बैल को रखें अस्थापी अब जाते जाते एक आसन और यह पांच आसन से इंती से बाहर है पस फिनिसिंगा साथ क्या कि आए लाग्ट कर दो कर लो आसके लिए नहीं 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 का आए झाल